प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। सबसे पहले इस मंच पर आने का कारण बता रहा हूँ। दैनिक जागरण से सेवानिवृत्त होने से कुछ दिन पहले मैं अपनी भविष्य की कार्य योजना को लेकर विचार विमर्श व चिंतन मनन के दौर से गुजर रहा था। पत्रकारिता में नियमित सेवा पूरी करने के बाद मेरा मन कुछ सामाजिक संगठनों से जुड़कर समाज सेवा में सक्रिय भूमिका निभाने का था। इस बीच नई दिल्ली में एक सामाजिक कार्यक्रम हुआ। वहाँ पूर्व केंद्रीय मंत्री व देश के एक वरिष्ठ नेता से मिलना हुआ तो पत्रकारिता से संबंधित बातचीत का लंबा सिलसिला चल पड़ा। मेरी बातें सुनने के बाद उन्होंने जो कहा उसे सारांश में आपको बता रहा हूँ। उनके शब्द थे, बोलो बोलो, खूब बोलो, निष्पक्ष बोलो, बोल नहीं सकते तो लिखो, अगर चुप बैठे तो फिर न बोल पाओगे न लिख पाओगे। न्याय और समानता के लिए या तो आवाज़ उठाओ या फिर कलम, मगर उठाओ अवश्य। दोस्तों, मैंने उनकी बातों पर गंभीरता से विचार किया और उन बातों को अपने मन के अनुकूल पाने पर समाज सेवा के साथ साथ पत्रकारिता में भी बने रहने का निर्णय लिया। इसी के साथ एनजेपी नाम का यह मेरा आधिकारिक यूट्यूब चैनल आपकी सेवा में प्रस्तुत है। आप इसे हमारे आने वाले समाचार पत्र का डिजिटल प्लेटफार्म भी कह सकते हैं। एनजेपी मतलब न्यूज़ फॉर जस्टिस एंड पैरिटी, जस्टिस मतलब न्याय और पैरिटी मतलब समानता। खबरों व मुद्दों के चयन का और उनकी समीक्षा का हमारा आधार यही रहने वाला है। देश प्रदेश से जुड़े विषयों के लिए आप NJP India सर्च करें और अपने ज़िले, शहर और आसपास की खबरों के लिए NJP Rewari, NJP Gurgaon, NJP Faridabad या NJP ALWar आदि सर्च करें। पहले चरण में हम NJP India, NJP Rewari व एनजेपी गुरुग्राम शुरू करने जा रहे हैं। आपका प्यार मिलता रहेगा तो हम अन्य ज़िलों में भी कदम बढ़ाते रहेंगे। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस प्लेटफार्म पर लंबे समय तक टिका रहूं तो कृपया करके एनजेपी ग्रुप के सभी चैनलों को लाइक व सब्सक्राइब करें। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक मिल जाएंगे। दोस्तों, अब थोड़ा अपने बारे में बताना चाहूँगा। पत्रकारिता में पदार्पण से पहले कुछ समय तक धार्मिक व स्वास्थ्य से जुड़ी दो पत्रिकाओं का संपादन किया, लेकिन समाचार जगत की मुख्य धारा में पत्रकारिता की शुरुआत अमर उजाला से की। कुछ महीने अमर उजाला और लगभग डेढ़ वर्ष तक दैनिक भास्कर में काम करने के बाद 21 अप्रैल 2002 से 4 सितंबर 2022 तक 20 वर्ष से भी अधिक समय तक मैंने दैनिक जागरण में सेवाएं दी। अब नई पारी की शुरुआत NJP group of media services की छत्रछाया में करने जा रहा हूँ। हमारे लिए राजनीतिक दल व उनके नेता जितने महत्वपूर्ण हैं, उतने ही महत्वपूर्ण ऐसे लोग जिनके पास अच्छा समाज बनाने का रोड मैप है, कार्य योजना है। प्रिंट व डिजिटल प्लेटफार्म के बाद जल्दी ही मैं एक ऐसे सामाजिक संगठन के माध्यम से भी आपसे जुड़ने का प्रयत्न करूंगा जो सेवा के साथ साथ किशोर व युवा पीढ़ी में वैज्ञानिक सोच पैदा करने में अहम भूमिका निभाएगा।
इस बारे में फिर कभी विस्तार से अलग चर्चा करूंगा। दोस्तों, मेरी परिकल्पना एक निडर, अहिंसक व वादविहीन समाज के निर्माण की है। छुआछूत और किसी को श्रेष्ठ और किसी को हीन समझने की मानसिकता को बदलने की है। दुनिया में मची हथियारों की होड़ और पर्यावरण पर मंडराता खतरा मुझे डराता है। महंगी शिक्षा और चिकित्सा सेवा चिंतित करती है। भेदभाव की नीतियों व सोच के कारण रोटी, कपड़ा, मकान और इलाज के अभाव में भटकते लोग चिंतन को विवश करते हैं। मुझे अब ऐसी ही असमानता के खिलाफ और हक से वंचित लोगों के लिए आवाज़ बुलंद करनी है। सपने बड़े हैं, एनजेपी का मंच छोटा सा है, मगर मैं चल पड़ा हूँ। संभव है साठ की उम्र में पत्रकारिता के साथ साथ समाज सेवा का बड़ा लक्ष्य लेकर आगे बढ़ना अति उत्साह में लिया गया फैसला हो, मगर अंतर की आवाज़ मुझे अंतिम सांस तक केवल यही करने के लिए विवश कर रही है। दोस्तों, चलते चलते एक बार फिर एनजेपी ग्रुप के सभी चैनलों को लाइक व सब्सक्राइब करने का निवेदन करता हूँ। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आशा है आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। आपका साथी Mahesh Kumar Vaidh. नमस्कार दोस्तों।